अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको टीवी की H D M I device no signal problem या H D M I ports work ना करने का प्रॉब्लम ठीक करना सिखाऊंगा। वीडियो आपने पूरी देखनी है, कोई पार्ट स्किप नहीं करना। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, इनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें और और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि हमारा T V H D M I device के साथ कनेक्ट है और इस पर नो सिग्नल आ रहे हैं। सबसे पहले आपने करना ये है कि जो भी H D M I device connected है इसको ऑफ़ करें और टीवी से डिसकनेक्ट करें। इसके बाद अपने टीवी को मेन सॉकेट से अनप्लग करें, यानी पावर लीड निकाल दें। अब अगला स्टेप यह है कि अपने टीवी पर जो पावर बटन है इसको दबा कर रखें बीस सेकंड के लिए। ये बात ज़रूरी है व्यूअर्स के जो टीवी पे पावर बटन है उसको दबाना है, रिमोट वाले को नहीं दबाना, और फिर रिलीज़ कर दें। अब दोबारा अपनी H D M I device connect करें टीवी के साथ और दोनों को ऑन करें। आप देख सकते हैं कि हमारा एच डी एम आई का डिस्प्ले आ गया है और नो सिग्नल प्रॉब्लम ख़त्म हो गया। अगर व्यूअर्स इस मेथड से भी नो सिग्नल प्रॉब्लम ख़त्म ना हो तो फिर अपने टीवी को फैक्ट्री रीसेट करें, आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। ये थी आज की वीडियो, पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और किसी भी किस्म का कोई सवाल हो तो कमेंट कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।